Hello friends, a very warm welcome to all of you to the Success Educator. इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे first in Himachal pradesh, यानी कि जो भी जो है फर्स्ट जो वाइस चांसलर बना है, किसको पहला मेडल मिला था, कौन जो है चेयरमैन बना था, ठीक है। तो ये सब जो है चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे जो भी फर्स्ट रह चुके हैं हिमाचल प्रदेश में। और यहाँ पे जो है हमारा लेक्चर नंबर थ्री है। लेक्चर नंबर वन और दो जो है मैंने ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, ठीक है, उसमें आप कंप्लीट हिमाचल प्रदेश जो दर्पण सीरीज़ है उसे सर्च कर सकते हैं, या फिर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली जो है इन लेक्चर्स को आप देख सकते हो। काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप हिमाचल प्रदेश जो है हमीरपुर बोर्ड के एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, प्लस आपके अलाइड सर्विसेज या फिर नायब तहसीलदार, ठीक है। तो पूरा बुक को हम कवर करने वाले हैं। आज है लेक्चर नंबर थ्री। चलिए आज का जो है लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है, फर्स्ट चीफ कमिश्नर कौन था हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। तो पहला चीफ कमिश्नर जो था हिमाचल प्रदेश का कौन था, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, काफ़ी बार रिपीट होता है, राइट। सो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, एनसी मेहता, ठीक है, एनसी मेहता, राइट। इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो हमारे टेलीग्राम के साथ आप जुड़ सकते हैं, लिंक मैं उसका भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, वहां से आप पीडीएफ भी ले सकते हैं। फर्स्ट वाइस चीफ कमिश्नर कौन थे हिमाचल प्रदेश के, तो ध्यान से याद रखना कि चीफ कमिश्नर था वो एनसी मेहता था और वाइस जो था वो कौन था, ईपी मून, ठीक है, ईपी मून। तो ये थे vice chief commissioner. Next is first lieutenant governor कौन थे, तो पहले उपराज्यपाल जो थे वो थे major general, major general Himmat Singh. Major general Himmat Singh जो थे ये हमारे पहले उपराज्यपाल थे, यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो पहले गवर्नर कौन थे, पहले राज्यपाल जो थे ये थे एस चक्रवर्ती, एस चक्रवर्ती, ठीक। Next is first women governor, तो महिला गवर्नर कौन थी पहली, ये भी इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा जाता है। तो इनका नाम था श्रीमती शीला कौल, राइट। श्रीमती शीला कौल जो थी पहली वुमेन गवर्नर थी Himachal Pradesh. Next is first chief minister, तो इनका नाम तो आप सभी को मालूम रहेगा, राइट। वाई एस परमार जो थे ये जो हैं हमारे पहले चीफ मिनिस्टर थे। Next is first chief justice, पहले chief justice of high court of Himachal Pradesh कौन रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार रिपीट होता है। तो मुख्य न्यायाधीश की बात करें तो justice Hamidullah Beg, justice हमीदुल्ला बेग जो थे ये आपके पहले चीफ जस्टिस थे हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में। फर्स्ट वुमेन चीफ जस्टिस कौन थी फिर? अब ध्यान से देखिए, वुमेन का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। वुमेन चीफ जस्टिस कौन थी हमारे यहाँ पे जो हाई कोर्ट रहा है उसमें, तो इनका नाम था श्रीमती लीला सेठ। श्रीमती लीला सेठ जो थी ये हमारी वुमेन चीफ जस्टिस थी। Next is first chairman of Himachal Pradesh public service commission. तो ध्यान से याद रखना, ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार रिपीट होता है। फर्स्ट चेयरमैन जो थे Himachal Pradesh public service commission, जो कहाँ पे आपका शिमला में है, तो इनके पहले चेयरमैन कौन थे? इनका नाम है K S Katoch. K S Katoch, right, नाम याद रखिएगा। कटोच जो है किससे रिलेटेड है? आपके शिमला कमीशन से रिलेटेड है, राइट। और ये लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के थे। एंड आगे मूव ऑन करते हैं। First chairman of Himachal Pradesh subordinate selection board जो है आपका हमीरपुर में है, उसके जो है पहले चेयरमैन कौन थे? तो इनका नाम है के सी मल्होत्रा। के सी मल्होत्रा, ठीक है, K C Malhotra. First speaker of state legislative assembly, यानी कि पहले जो अध्यक्ष थे आपकी विधानसभा के, हिमाचल प्रदेश की जो विधानसभा है उसके पहले स्पीकर या फिर अध्यक्ष कौन रहे हैं, ठीक है, तो इनका नाम था जयवंत राम। जयवंत राम, ठीक है। फर्स्ट स्पीकर की बात हो रही है, ध्यान ध्यान देना यहाँ पे। फर्स्ट वाइस स्पीकर कौन थे फिर Himachal Pradesh state legislative assembly में, यानी कि प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष कौन थे? तो इनका नाम था कृष्णचंद्र, श्री कृष्णचंद्र, राइट। आगे चलते हैं। फर्स्ट चीफ सेक्रेटरी कौन थे हिमाचल प्रदेश में? तो पहले जो थे लोकायुक्त, यहाँ पे विधानसभा सचिव पूछा जा रहा है, पहले विधानसभा सचिव यानी कि चीफ सेक्रेटरी कौन थे? तो ये थे मुख्य सचिव chief secretary K L Mehta. Chief secretary थे के एल मेहता। यहाँ पे ध्यान देने योग्य बात यह है कि यहाँ पे चीफ जस्टिस जो सॉरी चीफ सेक्रेटरी के बारे में पूछा जा रहा है तो के एल मेहता होगा, और यहाँ पे चीफ कमिश्नर का नाम होगा एन सी मेहता। तो यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाता है, चीफ कमिश्नर है एन सी मेहता और जो है आपके चीफ सेक्रेटरी हैं वो है के एल मेहता, ठीक है। Next is first state legislative assembly secretary. तो विधानसभा सचिव पहले कौन थे? तो पहले विधानसभा सचिव थे N C Nandi. N C Nandi, Right. Next is first Lokayukta. पहले लोकायुक्त जो थे हिमाचल प्रदेश के कौन थे? इनका नाम था T V R Tatachari, T V R Tatachari, right. Next is first vice chancellor of Himachal Pradesh university. अब देखो हिमाचल प्रदेश जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, ये सारी जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ हैं या फिर कोई आपकी जो फॉरेस्ट्री है, हॉर्टिकल्चर वाली है, उसमें जो चेयरमैन रहते हैं वो हमारे जो चांसलर रहते हैं वो हमारे कौन रहते हैं, वो हमारे जो गवर्नर रहते हैं वो रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे किनको चुना जाता है? वाइस चांसलर को चुना जाता है। तो वाइस चांसलर जो है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी, जो कि कहाँ पे है, ये आपकी शिमला में है, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कहाँ पे है, शिमला में है। और इसके वाइस चांसलर कौन थे पहले, उनका नाम याद रखिएगा आर के सिंह, रामकरण सिंह इनका नाम था, पूरा नाम था रामकरण सिंह। या फिर एग्जाम में क्या होता है कि आपको शॉर्ट फॉर्म दे दी जाती है, आर के सिंह लिखा होगा तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। दोनों तरह से आपको याद रखना है, रामकरण सिंह और दूसरा आर के सिंह, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में। Next, first vice chancellor of Himachal Pradesh agricultural university. पहले तो ये मालूम होना चाहिए कहाँ पे एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी कहाँ पे है, पालमपुर में है, kangra डिस्ट्रिक्ट में पालमपुर में जो है एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है। और इसके पहले वाइस चांसलर कौन थे, तो हेतराम कालिया, ठीक है, हेतराम कालिया जो है पहले जो है यहाँ पे वाइस चांसलर थे। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो आपका 918 पोस्ट कोड का क्लर्क का एग्जामिनेशन था, उसमें जो है शॉर्ट फॉर्म दे दी गई थी एच आर कालिया। तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि एग्जामिनेशन में जो है शॉर्ट फॉर्म में पूछ लिया जाता है, तो एच आर कालिया नाम याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं, first vice chancellor of doctor Y S Parmar university horticulture and forestry. तो सबसे पहले ये मालूम होना चाहिए कहाँ पे है, तो ये है आपकी नौनी में। नौनी कहाँ पे है, solan में, ठीक है। और इनका नाम क्या है, नाम याद रखिएगा M R Thakur, M R Thakur, ठीक है। Next is first governor who died during his tenure, यानी कि पहले जो गवर्नर थे, राज्यपाल थे हिमाचल प्रदेश के, जो अपने टेन्योर के दौरान जो है जिनकी मृत्यु हो, हो गई थी, वो कौन थे, तो इनका नाम था सुरेंद्र नाथ, ठीक है। Next is first women Lok Sabha member from Himachal Pradesh. तो पहली जो वुमेन थी, अगर वो देखिए क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है, पहले लोकसभा मेंबर कौन था हिमाचल प्रदेश से, तब भी एक ही नाम होगा, वुमेन का नाम होगा। और आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है first women Lok Sabha member from Himachal Pradesh, तो राजकुमारी, राजकुमारी अमृत कौर, ठीक है। Next is first women appointed as the minister in the central government cabinet, यानी कि जो पहली महिला थी जो जिसको जो है गवर्नमेंट ने अपने कैबिनेट में एक मिनिस्टर का पद दिया था, मिनिस्टर बनी थी, वो भी राजकुमारी अमृत कौर ही थी। और कौन सा जो है इनको मिनिस्ट्री दी गई थी, इनको हेल्थ मिनिस्ट्री दी गई थी, ये भी आप याद रख सकते हैं, right. Next is first Rajya Sabha member from Himachal Pradesh. तो लोकसभा मेंबर आपको पता चल गया महिला थी, ठीक है, राजकुमारी अमृत कौर। और राज्यसभा मेंबर जो थे हिमाचल प्रदेश से वो कौन थे, तो इनका नाम था Chiranji Lal Verma. Next is first Victoria Cross winner. अब विक्टोरिया क्रॉस मेडल तब दिया जाता था जब आपके जो वर्ल्ड वार हुआ करते थे, उस समय जो इंडियंस जो आ, अच्छा जो है सपोर्ट करते थे अंग्रेजों को, तो उस समय जो है विक्टोरिया क्रॉस नाम का जो है मेडल दिया जाता था। आज के समय में आपको पता है कि परमवीर चक्र, महावीर चक्र ये सब दिया जाता है, तो वहाँ उस समय विक्टोरिया क्रॉस भी एक मेडल हुआ करता था। तो विक्टोरिया क्रॉस जो है पहला जो किसको मिला था, तो जमादार लाला राम को, जमादार लाला राम, ठीक, नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाता है, राइट। नेक्स्ट चलते हैं फर्स्ट परमवीर चक्र। तो पहला परमवीर चक्र जो कि हिमाचल प्रदेश में किसको मिला था, तो मेजर सोमनाथ शर्मा। रैंक इनका मेजर था, नाम इनका सोमनाथ शर्मा था। Next is first Mahavir Chakra. पहला महावीर चक्र जो है किसको मिला था हिमाचल प्रदेश में, that is lieutenant colonel rank के ये थे, इनका नाम था Kaman Singh, lieutenant colonel Kaman Singh, right. Paramvir Chakra का आपको नहीं भूलना है, और ये दोनों विक्टोरिया क्रॉस, राइट। वीर चक्र किसको मिला है पहला हिमाचल प्रदेश में, तो ये हवलदार रैंक के तोपगे, हवलदार तोपगे को पहला वीर चक्र मिला है हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट मूव ऑन करेंगे, पहला पुलिस मेडल किसको मिला है हिमाचल प्रदेश में, तो गंगवीर सिंह को मिला है, Gangveer Singh, right. Next first Y S Parmar medal, Y S Parmar जो है मेडल मेडल जो है किसको सबसे पहले मिला, मियां गोवर्धन सिंह को, मियां गोवर्धन सिंह। इन्होंने एक किताब भी लिखी है जो आप पढ़ते भी रह, पढ़ते भी होंगे, ठीक है। तो किस काम के लिए, हिमाचल सांस्कृतिक और साहित्य के लिए जो है यहाँ पे इनको ये पुरस्कार दिया गया था। और ये पुरस्कार कब दिया गया ये भी डेट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, 1986 में दिया गया था।
नेक्स्ट इज फर्स्ट पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम मेडल जो है ये भी 1986 में ही दिया गया। तो बाबा बाबा कांशीराम पुरस्कार जो है पहाड़ी साहित्य के लिए जो है जयदेव किरण को दिया गया था। क्या नाम है इनका? Jaydev Kiran, right. Important session है गाइज, इसमें से आपको एक या दो क्वेश्चन हमेशा पूछे जाएंगे किसी भी एग्जामिनेशन में, तो इसको जो है आपने ध्यान से सेशन को देखना है। इसका पीडीएफ चाहिए तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से ले सकते हो आप। थर्टी जो लास्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट खेल रत्न विनर जो है हिमाचल प्रदेश का वो किसको मिला था? तो पूरा नाम क्या रहता है इसका? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। तो ये जो है विजय कुमार को मिला था। विजय कुमार, आपने मुझे ये बताना है कि विजय कुमार कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, ठीक है, कौन सा खेल खेलते थे, वो जो है आपने कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देना है। सेशन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और शेयर भी जरूर करें, और नए स्टूडेंट जो है चैनल को Subscribe करें। साथ ही साथ जो है हमारा पॉलिटी का सेशन भी जो है नेक्स्ट मंडे से स्टार्ट होने वाला है, वो भी हम स्टार्ट करेंगे। और ये जो है himachal darpan का पूरा बुक का कंप्लीशन मैं आपको करवाऊंगा, तो सभी जो भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं चैनल को Subscribe कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।